दोस्तों, आपको बता दें कि मारुति की CELERIO को भारतीय बाजार में कई सालों पहले लॉन्च किया गया था। लॉन्चिंग के बाद ये कार कुछ सालों तक काफी हिट साबित हुई थी। अपने डीजल इंजन के पावर की वजह से इस कार की काफी बिक्री हुई थी। इस इंजन को उस समय भारत में ही तैयार किया गया था, मगर भारत में बी एस सिक्स नॉर्म्स लागू होने के बाद कंपनी ने इसके डीजल वेरिएंट को बंद कर दिया और अब ये कार केवल पेट्रोल इंजन में ही उपलब्ध है। और जल्द ही इसी सेगमेंट में कंपनी CELERIO के न्यू जनरेशन मॉडल को भारत में लॉन्च करने वाली है, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। कार की पूरी जानकारी बताने से पहले हम चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel Real Auto News को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। इस बार मारुति CELERIO वैगनआर की तरह ही दो पेट्रोल इंजन ऑप्शंस के साथ आएगी, जिसमें एक लीटर तीन सिलेंडर के सीरीज पेट्रोल इंजन होगा और दूसरा एक दशमलव दो लीटर पेट्रोल इंजन भी होगा, जहां एक लीटर पेट्रोल इंजन 68 bhp और 90 एनएम टॉर्क जनरेट करेगी, वही एक दशमलव दो लीटर इंजन 82 bhp और 113 एनएम टॉर्क जनरेट करेगा। CELERIO को मारुति की CICO यानी curve in curve out design philosophy पर तैयार किया गया है, जो इसके छोटे आकार की शोभा बढ़ाता है। ORVM पर मिलने वाले इंडिकेटर और 14 इंच का अलॉय व्हील CELERIO की डिजाइन को थोड़ा प्रीमियम बनाने में मदद करते हैं। CELERIO के ग्रिल में बड़ी क्रोम स्लेट मिलती है। कार के बोनट और फ्रंट बम्पर को क्रीज लाइन दी गई है, जो कार को अलग कैरेक्टर देते हैं। कार की रियर डिजाइन बेहद साधारण है। इसकी टेल लैम्प कुछ कुछ मारुति ऑल्टो 800 की तरह लगती है। CELERIO के टॉप मॉडल में रियर डिफॉगर और रियर वाइपर वॉशर भी मिलते हैं। सेफ्टी फीचर्स की बात की जाए तो इसके सभी वेरिएंट्स में driver side bags, anti lock braking system, ABS, speed alert system, rear parking sensor और फ्रंट सीट बेल्ट रिमाइंडर जैसे फीचर्स स्टैंडर्ड मिलते हैं। वहीं इसके सभी वेरिएंट्स के साथ पैसेंजर साइड एयरबैग भी ऑप्शनल मिलता है। मारुति सुजुकी नवंबर के महीने में ही इस कार को लॉन्च करने जा रही है। इसकी कीमत 3.5 लाख से 5 लाख के बीच होने वाली है। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।